एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल Tayari Karlo में। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे उपन्यास और उपन्यासकारों की। तो पूरी वीडियो में यही चर्चा होगी। अगर आपने इससे पहले की उपन्यास पर शॉर्ट वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल के PlayList में जाकर हिंदी साहित्य के PlayList जरूर देखें। उसमें आपको बहुत सारी ऐसी वीडियोस मिलेंगी जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें। तो दोस्तों इस चैनल पर रोज़ 2 से 3 वीडियोज़ हिंदी साहित्य पर आधारित होती हैं जो कि अपलोड की जाती हैं। इसके अलावा आप चैनल के PlayList पर अगर जाते हैं तो वहां पे आपको 600 प्लस हिंदी साहित्य पर आधारित वीडियोज़ मिल जाएंगी। तो जाएं और अपने अकॉर्डिंग PlayList देखें। उपन्यास और उपन्यासकार, इसमें हम देखेंगे लेखक और उनकी रचनाएं। हिंदी का पहला उपन्यास परीक्षा गुरु है। इसके रचयिता, इसका रचनाकाल 1882 ईस्वी है। इसके रचनाकार या लेखक लाला श्रीनिवास दास जी हैं। हिंदी के प्रारंभिक उपन्यास अधिकतर तिलस्मी और अयारी किस्म के थे। उपन्यासों में पहला सामाजिक उपन्यास भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का पूर्ण प्रकाश और चंद्रप्रभा नामक मराठी उपन्यास का अनुवाद था। आरंभ में हिंदी में कई उपन्यास बंगला, मराठी आदि से अनुवादित किए गए। उपन्यास और उपन्यासकार, रचनाकार और उनकी रचनाएं, लेखक और रचनाओं से संबंधित देखेंगे तो सबसे पहले है क्रम, उपन्यास या रचना और उसके उपन्यासकार या लेखक। भाग्यवती उपन्यास है जिसके रचनाकार हैं श्रद्धा राम फिल्लौरी। परीक्षा गुरु जिसके रचनाकार हैं लाला श्रीनिवास दास। नूतन ब्रह्मचारी सौ अजान एक सुजान के रचनाकार हैं बालकृष्ण भट्ट। पूर्ण प्रकाश चंद्रप्रभा रचनाकार हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। चंद्रकांता, नरेंद्र मोहनी, वीरेंद्र वीर अथवा कटोरा भर खून, कुसुम कुमारी, चंद्रकांता संतति, भूतनाथ, इनके रचनाकार हैं देवकी नंदन खत्री। धूर्त रसिक लाल, स्वतंत्र रमा और परतंत्र लक्ष्मी, हिंदू गृहस्थ, आदर्श दंपति, सुशीला विधवा, आदर्श हिंदू के रचनाकार हैं मेहता लज्जाराम शर्मा।
प्रणयिनी परिणय, त्रिवेणी, लवंगलता, लीलावती, तारा, चपला, मल्लिका देवी व बंग सरोजिनी, अंगूठी का नगीना, लखनऊ की कब्र व शाही महस महलसरा के रचनाकार हैं किशोरीलाल गोस्वामी। अद्भुत लाश अद्भुत खून खूनी कौन के रचनाकार हैं गोपाल राम गहमरी। ठेठ हिंदी का ठाट अधखिला फूल के रचनाकार हैं हरि औध। श्यामा स्वप्न उपन्यासकार हैं जगमोहन सिंह। देवरानी जेठानी की कहानी के उपन्यासकार हैं पंडित गौरी दत्त। गोद नारी अंतिम आकांक्षा के रचनाकार हैं सियाराम शरण गुप्त। देहाती दुनिया के लेखक हैं शिवपूजन सहाय। दिल्ली का कलंक, दिल्ली का व्यभिचार, वेश्या युग रहस्यमयी के लेखक हैं ऋषभ चरण जैन। पतिता की साधना, चंदन और पानी, त्यागमयी के लेखक हैं भवानी प्रसाद। प्रेमा, सेवा सदन, वरदान, प्रेमाश्रम, कायाकल्प, रंगभूमि, निर्मला, प्रतिज्ञा, गबन, कर्मभूमि, गोदान, मंगलसूत्र जो कि अपूर्ण उपन्यास है, इसके उपन्यासकार हैं प्रेमचंद। कंकाल, तितली, इरावती जो कि इरावती अधूरा उपन्यास है, है जयशंकर प्रसाद जी का। अप्सरा, अलका, प्रभावती, निरुपमा, चोटी की पकड़, काले कारनामे इनके रचनाकार हैं निराला। हार के उपन्यासकार हैं पंत। राम रहीम रचनाकार हैं राधिका रमण प्रसाद सिंह। पर्दे की रानी, घृणामयी, सन्यासी, प्रेत और छाया, मुक्ति पथ, जिप्सी, जहाज का पंछी, ऋतुचक्र, सुबह के भूले, भूत का भविष्य के उपन्यासकार हैं इला चंद्र जोशी। परख, त्यागपत्र, कल्याणी, सुनीता, सुखदा, मुक्तिबोध इनके रचनाकार हैं जैनेन्द्र। दिव्या, अमिता, झूठा सच दो भाग हैं। दादा कामरेड, मनुष्य के रूप, मेरी तेरी उसकी बात, बारह घंटे उपन्यासकार हैं यशपाल।
गिरती दीवारें, शहर में घूमता आईना, सितारों का खेल, बड़ी बड़ी आंखें, गरम राख, एक नन्ही कंदील, पत्थर अल पत्थर के उपन्यासकार हैं अश्क, उपेंद्रनाथ अश्क। फिर है सुहाग के नूपुर, शतरंज के मोहरे, करवट, नाच्यो बहुत गोपाल, अमृत और विष, बूंद और समुद्र, मानस का हंस, नवाबी मसनद, सेठ बाकेमल, बिखरे तिनके, महाकाल, भूख, एकदा नैमिषारण्य, खंजन नयन, करवट। इन उपन्यासों के उपन्यासकार हैं अमृतलाल नागर। सागर लहरें और मनुष्य, डॉक्टर शेफाली, शेष अशेष, लोक परलोक, नए मोड़, एक नीड़ दो पंछी, दो अध्याय के रचनाकार हैं उदय शंकर भट्ट। चित्रलेखा, सबहिम नचावत राम गोसाई, तीन वर्ष भूले बिसरे चित्र, टेढ़े मेढ़े रास्ते, सीधी सच्ची बातें, सामर्थ्य और सीमा, आखिरी दांव। उपन्यासकार हैं भगवती चरण वर्मा। मृगनयनी, झांसी की रानी, गढ़ कुंडार, विराटा की पद्मिनी, अहिल्याबाई। उपन्यासकार हैं वृंदावन लाल वर्मा। वैशाली की नगरवधू, धर्मयुग, अपराजिता, नरमेध, मंदिर की नर्तकी, हृदय की परख, हृदय की प्यास, वयम रक्षामा, आत्मदाह के रचनाकार हैं आचार्य चतुरसेन शास्त्री। सिंह सेनापति, जय यौधेय, वोल्गा से गंगा तक, किन्नरों के देश में, शैतान की आंखें, मधुर स्वप्न के रचनाकार हैं राहुल सांकृत्यायन। बाणभट्ट की आत्मकथा, अनामदास का पोथा, चारु चंद्रलेख, पुनर्नवा के उपन्यासकार हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी। दिल्ली का दलाल, चॉकलेट, बुधुआ की बेटी शराबी, चंद हसीनों के खतूत, फागुन के दिन चार के रचनाकार हैं उग्र। मुर्दों का टीला, कब तक पुकारूं, मेरी भव बाधा हरो, विषादमय, लखिमा की आंखें, देवकी का बेटा, यशोधरा जीत गई, अंधेरे के जुगनू। इनके उपन्यासकार हैं रांगेय राघव।
मैला आंचल, जुलूस, कितने चौराहे, परती परिकथा, पलटू बाबू रोड, परणो मरणोपरांत ये प्रकाशित हुआ था इनका उपन्यास, जिसके उपन्यासकार है, कार हैं रेणु, फणीश्वर नाथ रेणु। बलचनमा, रतिनाथ की चाची, नई पौध, उग्र तारा, बाबा बटेसरनाथ, वरुण के बेटे, दुख मोचन, कुंभी पाक के रचनाकार हैं नागार्जुन। सारा आकाश, उखड़े हुए लोग, शाह और मात, मंत्र विद्या, अनदेखे अनजाने पुल राजेंद्र यादव के हैं। फिर है गुनाहों का देवता, सूरज का सातवां घोड़ा, इसके रचनाकार हैं धर्मवीर भारती। शेखर एक जीवनी, नदी के द्वीप, अपने अपने अजनबी के उपन्यासकार हैं अज्ञेय। विपात्र के उपन्यासकार हैं मुक्तिबोध। घेरे के बाहर, मम्मी बिगड़ेगी के उपन्यासकार हैं डॉक्टर द्वारका प्रसाद। निशिकांत, तट के बंधन, अर्धनारीश्वर, स्वप्नमयी के रचनाकार हैं विष्णु प्रभाकर। प्रथम फागुन, डूबते मस्तूल, धूमकेतु, नदी यशस्वी है, यह पथ बंधु था, उत्तर कथा के उपन्यासकार हैं नरेश मेहता। चढ़ती धूप, नई इमारत, उल्का, मरु प्रदीप के उपन्यासकार हैं रामेश्वर शुक्ल अंचल। एक सड़क सत्तावन गलियां, लौटे हुए मुसाफिर, डाक बंगला, काली आंधी, समुद्र में खोया हुआ आदमी, सुबह दोपहर शाम, तीसरा आदमी, एक और चंद्रकांता, कितने पाकिस्तान के उपन्यासकार हैं कमलेश्वर। परंतु, साया, द्वाभा, दर्द के पैवंद के रचनाकार हैं प्रभाकर माचवे। अंधेरे बंद कमरे, ना आने वाला कल, नीली बाहों की रोशनी में, कांपता हुआ दरिया, कई एक अकेले, अंतराल के उपन्यासकार हैं मोहन राकेश।
वे दिन, लालटीन की छत, रात का रिपोर्टर, एक चिथड़ा सुख, अंतिम अरण्य के रचनाकार हैं निर्मल वर्मा। महाभोज, आपका बंटी, एक इंच मुस्कान, सहयोगी लेखक हैं राजेंद्र यादव के उपन्यासकार हैं मन्नू भंडारी। सेमल का फूल के उपन्यासकार हैं मार्कंडे। पचपन खंभे लाल दीवारें, रुकोगी नहीं राधिका के उपन्यासकार हैं उषा प्रियंवदा। सोया हुआ जल, पागल कुत्तों का मसीहा, अंधेरे पर अंधेरा, उड़ते हुए रंग के उपन्यासकार हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। तमस, झरोखे, कड़ियां, बसंती, मैयादास की माड़ी के उपन्यासकार हैं भीष्म साहनी। देवदास, श्रीकांत, चरित्रहीन, ग्रहदाह, परिणीता, पथ के दावेदार के उपन्यासकार हैं शरद चंद्र। दीक्षा, अवसर, युद्ध की ओर, अभिज्ञान के उपन्यासकार हैं नरेंद्र कोहली। काला जल, सांप और सीढ़ी, नदियां और सीपियां के लेखक हैं शानी। आधा गांव, सीन पचहत्तर, असंतोष के दिन, ओस की बूंद, नीम का पेड़, कटरा बी आरजू के उपन्यासकार हैं राही मासूम रजा। राग दरबारी, सीमाएं टूटती हैं, आदमी का जहर, अज्ञातवास के उपन्यासकार हैं श्रीलाल शुक्ल। रानी नागमती की कहानी, तट की खोज के उपन्यासकार हैं हरिशंकर परसाई। टेराकोटा, खाली कुर्सी की आत्मा, एक कटा हुआ कागज, कोयल और आवृत्तियां के रचनाकार हैं लक्ष्मीकांत वर्मा। दूसरी बार के उपन्यासकार हैं श्रीकांत वर्मा। मछली मरी हुई, एक अनार एक बीमार, शहर था शहर नहीं था के उपन्यासकार हैं राजकमल चौधरी। बड़ी चंपा छोटी चंपा, मन वृंदावन, काले फूल का पौधा, हरा समंदर, गोपी चंदर, धरती की आंखें, रूपा जीवा, प्रेम अपवित्र नदी। उपन्यासकार हैं लक्ष्मी नारायण लाल।
कुरु कुरु स्वाहा कसप नेताजी कहिन के उपन्यासकार हैं मनोहर श्याम जोशी। पथ की खोज, अजय की डायरी, मैं वे और आप, रोड़े और पत्थर के उपन्यासकार हैं देवराज। सूरजमुखी अंधेरे के, जिंदगी नामा, हम हशमत, मित्रों मरजानी, यारों के यार, डार से बिछुड़ी बिछुड़ी, दिलो दानिश के उपन्यासकार हैं कृष्णा सोबती। एक पति के नोट्स उपन्यासकार हैं महेंद्र भल्ला। यथा प्रस्तावित, ढाई घर, चिड़ियाघर, साहब मात्राएं उपन्यासकार हैं गिरिराज किशोर। सफ़ेद मेमने, मेरी स्त्रियां, खुले हुए दरीचे उपन्यासकार हैं मणि मधुकर। अनारो लेडी क्लब के उपन्यासकार हैं मंजुल भगत। छोटे छोटे सवाल, दोहरी जिंदगी, आंगन में एक वृक्ष के उपन्यासकार हैं दुष्यंत कुमार। सर्पगंधा, मुठभेड़, आकाश कितना अनंत है, डेरे वाले, बावन नदियों का संगम, चंद औरतों का शहर, किस्सा नर्मदा बेन गंगूबाई, बोरीवली से बोरी बंदर तक, उगते सूरज की किरण के लेखक हैं शैलेश मटियानी। गंगा मैया, सत्ती मैया का चौरा के उपन्यासकार हैं भैरव प्रसाद गुप्त। बहती गंगा, अलग अलग वैतरणी के उपन्यासकार हैं शिव प्रसाद सिंह रुद्र। रथ के पहिए, कठपुतली, दूध गाछ, ब्रह्मपुत्र के रचनाकार हैं देवेंद्र सत्यार्थी। हम चाकर रघुनाथ के, कसे कसे सच, मन क्यों उदास है, मुजरिम हाजिर हो के उपन्यासकार हैं विमल मित्र। मुर्दाघर के उपन्यासकार हैं जगदम्बा प्रसाद दीक्षित।
अर्थहीन के उपन्यासकार हैं रघुवंश। एक चूहे की मौत, सभा पर्व, छाकों की वापसी के उपन्यासकार हैं बदीउज़्ज़मा। तो दोस्तों यह थे प्रमुख उपन्यास और उनके उपन्यासकार। अगर आपने पिछली वीडियोस उपन्यास, नाटक, कहानी पर वीडियो नहीं देखी है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर हिंदी साहित्य की प्लेलिस्ट जरूर देखें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद।